Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार के बारे में जानेंगे। ये सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा पार्ट है। इसमें हम इसके पतन और सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी पुरातात्विक स्थल कहाँ-कहाँ पाए गए हैं, इनके बारे में जानेंगे। So let us start. Jammu Kashmir में स्थित माँडा जगह, जो चिनाब नदी के किनारे स्थित है, वहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता का एक पुरातात्विक स्थल पाया गया है। उत्तर प्रदेश से Alamgirpur, Sanghauli और Bargaon, यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़े स्थल पाए गए हैं। पंजाब से Sanghol और रोपर। रोपर जगह सतलज नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज यज्ञदत्त शर्मा ने की थी। यहाँ से तांबे की कुल्हाड़ी पाई गई है। राजस्थान से Balathal और Kalibanga. Kalibanga घग्गर नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज अमलानंद घोष ने की थी। यहाँ से काली चूड़ियाँ, जुते हुए खेत, अग्निकुंड और भूकंप के प्रमाण मिले हैं। हरियाणा से Bhagwanpur, Rakhigarhi और Banwali ये स्थल पाए गए हैं। Rakhigarhi घग्गर नदी के किनारे और Banwali सरस्वती नदी के किनारे स्थित है। बनावली से मिट्टी के हल के खिलौने के प्रमाण मिले हैं और Rakhigarhi जो घग्गर नदी के तट पर स्थित है, इसकी खोज सूरज भान ने की थी। यहाँ से ताम्र उपकरण मिले हैं और ये भारत में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। महाराष्ट्र में Daimabad, गुजरात में इस सभ्यता से जुड़े सबसे ज़्यादा स्थल प्राप्त हुए हैं, जिनमें से हम कुछ प्रमुख स्थलों को जानेंगे। पहला Lothal, जिसे सिंधु घाटी सभ्यता का गोदीबाड़ा यानी पत्तन कहते थे। यहाँ से चावल, अग्निकुंड, हाथी के दांत के साक्ष्य मिले हैं और घोड़े की मिट्टी की मूर्ति और तीन युगल शवदान मिले हैं। मतलब कि दो दो शवों को एक ही साथ दफनाया गया है, ऐसे तीन साक्ष्य मिले हैं। Dholavira, ये सुव्यवस्थित नगर थे और ये, ये तीन भागों में विभाजित थे। बाकी जितने भी इस सभ्यता में नगर मिले हैं वो दो भागों में ही विभाजित थे और यहाँ की नालियों का प्रबंधन लकड़ियों की नालियों द्वारा किया गया था और बाकी जगह की नालियों का प्रबंधन ईंटों द्वारा किया गया था। Surkotada, ये सरस्वती नदी के किनारे स्थित है।
यहाँ से घोड़े की हड्डियों का साक्ष्य मिला है और कलश शव धान की प्रथा यहाँ से मिली है और तराजू का भी साक्ष्य यहाँ से मिला है। और बाकी जगह है Rangpur, Bhagatrao, Rojdi. Rangpur से चावल के अवशेषों का साक्ष्य मिला है। अब जानते हैं पाकिस्तान से मिले इस सभ्यता से जुड़े स्थल के बारे में। पहला है harapaa, जो रावी नदी के तट पर स्थित है। इसके खोजकर्ता राय साहनी थे। इन्होंने इसकी खोज 1921 में की थी। यहाँ से विशाल अन्नागार, कांस्य दर्पण, आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान, दफनाने की प्रथा का साक्ष्य मिला है और श्रमिकों के आवास भी मिले हैं। दूसरा है mohenjodaro. ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज राखलदास बनर्जी ने की थी, जो 1922 में की थी। यहाँ से विशाल अन्नागार, स्नानागार, पुरोहित की मूर्ति, नृत्य करती हुई स्त्री की कांस्य की मूर्ति, महाविद्यालय, एक सिंगी पशु जो मुद्रा में अंकित किया हुआ है उसके साक्ष्य मिले हैं। Mohenjodaro सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त सबसे बड़ा नगर है और भारत में सबसे बड़ा नगर Rakhigarhi है। अगले स्थल हैं कोटदीजी और चन्हुदरो। चन्हुदरो भी सिंधु नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज अनरेस्ट मैके और मजुमदार साहब ने की थी। यहाँ से मनके बनाने के कारखाने और श्रृंगार के उपकरण प्राप्त हुए हैं। और पाकिस्तान के बलूचिस्तान से प्राप्त स्थल सुतकोगेडोर, डाबरकोट और बालाकोट हैं। अफगानिस्तान से केवल दो प्रमुख स्थल मिले हैं, सोरतुगोई और मुंडीकाक। अब जानते हैं इस सभ्यता के नगर नियोजन के बारे में। इस सभ्यता की सबसे खास बात नगर नियोजन थी, जो ग्रिड पत्ती पर आधारित थी। शहर दो भागों में विभाजित थे, पूर्वी नगर और पश्चिमी नगर। पूर्वी नगर नीचे नीचे होता था, जिसमें गरीब वर्ग के लोग रहते थे, और पश्चिमी नगर ऊंचा होता था, जिसमें अमीर वर्ग के लोग रहते थे। केवल Dholavira में इनके तीन भागों में बटे होने के साक्ष्य मिले हैं। इस सभ्यता से दो प्रकार की ईंटों के होने के साक्ष्य मिले हैं, जो कच्ची व पक्की ईंटें होती थीं और सड़कें समकोण में काटती थी और ये दो प्रकार की होती थी, गली की पतली सड़क और दूसरी मुख्य सड़क जो चौड़ी होती थी।
और इस सभ्यता के लोग अपने घर के दरवाजे अंदर की गली की सड़क की ओर खोलते थे। केवल Lothal में मुख्य सड़क की ओर दरवाजे खोलने के साक्ष्य मिले हैं। पानी की व्यवस्था के लिए हर घर में कुएँ के भी साक्ष्य मिले हैं और इस सभ्यता में शौचालय होने के भी साक्ष्य मिले हैं। और नालियों की व्यवस्था में काफ़ी आधुनिकता थी। केवल Dholavira से लकड़ियों की नाली मिली है। सामूहिक भवन होने के साक्ष्य भी मिले हैं। ये वे भवन होते थे जो विशेष रूप से पूरे शहर व समाज के लोगों के लिए बनाए जाते थे। जैसे mohenjodaro से सामूहिक स्नानागार मिला है और विशाल अन्नागार, सामूहिक सभागार, ये सब होने के साक्ष्य मिले हैं। अब जानते हैं कि इतनी बड़ी सभ्यता का पतन कैसे हुआ होगा। इस सभ्यता का अंत कब और कैसे हुआ, इस संबंध में अभी भी मतभेद बना हुआ है। अधिकांश विद्वानों के मतानुसार इस सभ्यता का अंत बाढ़ के प्रकोप से हुआ है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता नदियों के किनारे विकसित हुई है, इसलिए बाढ़ आना स्वाभाविक था। अतः यह तर्क सर्वमान्य है। लेकिन कुछ विद्वान मानते हैं कि केवल बाढ़ के कारण इतनी विशाल सभ्यता समाप्त नहीं हो सकती, इसलिए बाढ़ के अलावा कई कारणों का समर्थन अलग अलग विद्वानों ने किया है, जैसे आग लग जाना, महामारी फैलना, बाहरी आक्रमण और पारिस्थितिकी परिवर्तन यानी जलवायु परिवर्तन, इन सब कारणों को माना गया है। तो ये थी सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी विशेष बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। धन्यवाद।